मऊआइमा थाना क्षेत्र में बीते सोमवार को 10 वर्षीय बच्ची के साथ हुए दुष्कर्म मामले में आरोपी को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस उपायुक्त गंगानगर अभिषेक भारती ने मंगलवार को इस विषय में पुलिस लाइन सभागार में बताया कि पूरे मामले को गंभीरता से लेते हुए पुलिस की कई टीमों को लगाया गया और 16 घंटों बाद आरोपी को गिरफ्तार कर लिया गया। अब पीड़ित बच्ची के मेडिकल स्थिति के सामान्य होते ही बयान करते हुए विधिक कार्यवाही की जाएगी। बता दें कि मऊआइमा थाना क्षेत्र अंतर्गत एक गांव में अपने नानी के घर आई 10 वर्षीय बच्ची के साथ उसके ही चचेरे भाई आदित्य चौहान ने चॉकलेट देने के बहाने बहला फुसलाकर अपने घर बुलाया और दुष्कर्म कर मौके से फरार हो गया।
की है और पीड़िता का मेडिकल कराया गया है, साक्ष्य संकीर्ण किया गया है।
खून से लथपथ बच्ची अपने घर पहुंची और रोते हुए मां को सारी बात बताई।
जल्दी से ही इसमें शीघ्र अतिशीघ्र इसमें जैसे ही पीड़िता की थोड़ी मेडिकल कंडीशन स्टेबल होती है, 134 जघन्य अपराध है, इसको बहुत गंभीरता से लिया गया है।
परिजनों ने थाने में पहुंचकर एफआईआर दर्ज कराई। थानाध्यक्ष ने पॉक्सो एक्ट में मुकदमा दर्ज कर आरोपित की खोजबीन शुरू कर दी, जिसे 16 घंटे में ही गिरफ्तार कर लिया गया।
इसकी मॉनिटरिंग सब स्तर से हुई, उच्च अधिकारियों द्वारा स्तर से हुई। 17 जुलाई 2023 को थाना मऊआइमा में रात्रि को एक लिखित तहरीर द्वारा एक सूचना प्राप्त हुई कि उन्हीं की जो बच्ची है, 10 वर्षीय एक बच्ची के साथ में दुष्कर्म की सूचना मिली। इसमें तत्काल एक्टिव होकर एसीपी फूलपुर द्वारा और थाना प्रभारी द्वारा एक स्पेशल टीम का गठन किया गया और रिकॉर्ड 16 घंटे में अभियुक्त की गिरफ्तारी सुनिश्चित की गई। बच्चे का मेडिकल परीक्षण करा लिया गया है और जल्दी बयान कराकर इसमें अग्रिम विधिक कार्रवाई की जाएगी।